Two x plus three y, three x plus two Y, इस तरीके से इक्वेशन दे रखी है। अभी तक हम क्या कर रहे थे, हमने डायरेक्ट ऐड किया और यहाँ वैल्यू बन गई, क्योंकि वेरिएबल का जो कॉफिशिएंट था वो सेम था। अगर सेम नहीं है तो सेम बनाना पड़ेगा, जैसे एलिमिनेशन में करते थे। X का कॉफिशिएंट यहाँ टू, यहाँ थ्री, तो क्या करें कि हम फर्स्ट को तो मल्टीप्लाई कर लेंगे थ्री के साथ और टू को मल्टीप्लाई कर देंगे टू के साथ, ये बन जाएगा सिक्स, ये बन जाएगा सिक्स, और फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ थ्री से कर रहे हैं, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन वाई, टू से करके यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देंगे six Y minus four Y, this is. और यहाँ थ्री से यहाँ पर भी मल्टीप्लाई होगी क्योंकि पूरे में मल्टीप्लाई होती है, तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, जीरो माइनस यहाँ टू से मल्टीप्लाई होगी, टू टू जा four, minus four, minus two, ten. तो यहाँ सिक्स एक्स से सिक्स एक्स कैंसिल हो गया, nine Y minus four Y is five Y is equal to यहाँ पे आ गया six minus four is two, nine minus of minus four is thirteen, two minus of minus two is fourteen and zero minus ten is minus ten. तो यहाँ पे y आ जाएगा one upon five, two, thirteen, fourteen minus ten, five से डिवाइड हो जाएगा तो यहाँ आएगा टू बाई फाइव, यहाँ आएगा thirteen by five, fourteen by five minus का टू। अब मैं ये तो सजेस्ट करूँगा ही नहीं कि आप यहाँ y की वैल्यू यहाँ रख लो, कैलकुलेशन बहुत टिपिकल हो जाएगी, मिल जाएगी वैल्यू डेफिनेटली मिल जाएगी, बट कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा टिपिकल हो जाएगी। तो हम तरीका क्या लगाएंगे, जैसे हमने x को एलिमिनेट करा है ना, ऐसे ही y को कर लो, वो ज़्यादा इजी पड़ जाएगा। तो यहाँ y को करेंगे, यहाँ थ्री है, यहाँ टू है, इसको भी सिक्स बनाते हैं। तो फर्स्ट को तो अब टू से मल्टीप्लाई करेंगे और सेकंड को हम करेंगे थ्री से, तो टू टू जा फोर एक्स सिक्स वाई, थ्री थ्री जा नाइन एक्स, नाइन एक्स और ये माइनस का फोर, माइनस का six Y, nine x plus six Y. इसको टू से कर रहे हैं तो टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, एट जीरो माइनस, इसको कर रहे हैं हम थ्री से, थ्री टू ज़ा six, minus six minus three fifteen.
तो यहाँ सिक्स वाई से सिक्स वाई कैंसिल हो गया, यहाँ आया माइनस का five x is equal to four minus six is minus two, six plus six is plus का twelve, eight plus three is eleven and ये माइनस का फिफ्टीन। माइनस फाइव इधर डिवाइड में आ जाएगा सभी के, तो ये तो बन जाएगा प्लस का टू बाई फाइव, ये बन जाएगा माइनस का ट्वेल्व बाई फाइव, ये बन जाएगा माइनस का इलेवन बाई फाइव और ये हो गया थ्री। एंड Y की वैल्यू हमने पहले ही निकाली, वो है two by five, thirteen by five, fourteen by five minus का टू। आप चेक करो तो यहाँ पर जो वैल्यू है वो आपके पास यहाँ पे आ गई है। आप समझो कि अगर आप y की वैल्यू निकाल के यहाँ पुट करोगे ना तो कैलकुलेशन बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। तो I suggest कि आप यही मेथड अप्रोच यूज़ कर लेना सो that आपको ये ईजिली वैल्यू यहाँ पर मिल जाए।